आइए देखते हैं एक बहुत ही कॉमनली यूज्ड और बहुत ही इंपॉर्टेंट idiom को। By the skin of your teeth. अब ये idiom वो क्लासिक एग्जाम्पल है इस बात को समझाने का कि अगर आप idioms को लिटरल सेंस में लेंगे, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करेंगे तो समझना बहुत मुश्किल है कि इसका मीनिंग क्या होगा। By the skin of your teeth का मतलब क्या लगता है? अपने दांत की खाल से, by the skin of your teeth. कुछ खास मतलब समझ में नहीं आ रहा। एक दो सेंटेंसेस देखते हैं। He escaped the accident by the skin of his teeth. She managed to pass the exams by the skin of her teeth. अब लिटरली अगर आप समझें तो इसका कुछ खास मतलब निकलेगा नहीं कि उसने एक्सीडेंट से अपना बचाव किया या एक्सीडेंट से वो बच पाया अपने दांतों की खाल से। और सेम कुछ ऐसा मतलब यहाँ निकलेगा कि वो एग्जाम पास कर पाई अपनी दांतों की खाल से। कुछ खास मतलब निकल नहीं रहा है अगर आप लिटरली देखेंगे इसको। अब इसका मतलब क्या है और इसको आपको यूज़ कैसे करना है, इसमें दो चीज़ें देखने वाली हैं यूसेज में, वो मैं आपको बताऊंगा। पहली चीज़ idioms के लिए ये बात बिल्कुल पक्की है कि अगर आप उसको यूज़ करेंगे, क्यों यूज़ करना है, कई लोग मुझसे बार-बार पूछते हैं idioms में ये यूज़ क्यों करूं मैं, तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि आप ना यूज़ करें लेकिन लोग तो इस्तेमाल करेंगे, तो आपको इसका मतलब यूज़ कर, करना आना चाहिए और बहुत ही कॉमनली यूज्ड है तो आपको इसका मतलब पता होना चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि इसको यूज़ कैसे करते हैं अगर आपको इस लैंग्वेज में प्रोफिशिएंट होना है तो। आइए देखते हैं। He escaped the accident by the skin of his teeth. अब by the skin of his teeth इसका मतलब होता है बाय अ नैरो मार्जिन या ओनली जस्ट। ये मतलब हम यूज करते हैं जब कोई बहुत ही करीबी मामला होता है तब। He escaped the accident by the skin of his teeth मतलब एक्सीडेंट से वो बच पाया लेकिन वो बहुत करीबी मामला था। Only just he escaped the accident by a very narrow margin, बहुत ही करीबी मामला हो गया था लेकिन खुशकिस्मती से वो बच गया। यही यहाँ पे she managed to pass the exam by the skin of her teeth, बस पास ही हो पाई है वो, लगभग मामला बिगड़ गया था लेकिन काफी करीबी मामला था लेकिन वो पास हो गई। She managed to pass the exams by the skin of her teeth. अब जनरली इसको हमें दो चीजें ध्यान रखनी है जब हम इसको यूज करेंगे। एक तो हम इसको यूज करते हैं जब आउटकम पॉजिटिव हो। जनरली हम इसको यूज तब करेंगे जब आउटकम पॉजिटिव हो। Escape the accident positive outcome है, manage to pass the exams positive outcome है। तो जनरल यूसेज इसका तब होता है जब इसका आउट, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप इसको नेगेटिव आउटकम के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते, लेकिन जनरली कॉमनली इसको यूज हम किसी पॉजिटिव आउटकम के लिए करें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
दूसरी चीज ध्यान रखने वाली यह है कि आपको सब्जेक्ट पे ध्यान देना है। सब्जेक्ट क्या है? ही। तो ही अगर हम यहां इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम यहां कहेंगे by the skin of his teeth. तो सब्जेक्ट जो होगा उसी की हम पोजेसिव प्रोनाउन का यहां इस्तेमाल करेंगे। ही है तो by the skin of his teeth, he escaped तो by the skin of his teeth. She की बात हो रही है यहाँ पे तो by the skin of her teeth. मैं अगर अपनी बात करूं, मैं कहूं I manage to pass the exams by the skin of my teeth, तो जो भी सब्जेक्ट होगा उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे प्रोनाउन डिसाइड करना है कि कौन सा इस्तेमाल करेंगे आप, हिज करेंगे, हर करेंगे या दे करेंगे, they escape the accident by the skin of their teeth. तो सिंपल सा है, जनरली बहुत क्लोज कॉल हो, जब बहुत नज़दीकी मामला हो, they won the match by the skin of their teeth. India Pakistan का मैच होता है कई बार, कोई जीत जाता है, बहुत नज़दीकी मामला हो, बहुत ही क्लोज तरीके से कोई जीत जाए, they won the match by the skin of their teeth. तो दे है तो देयर टीथ। तो और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि ये कॉम्बिनेशन सही बैठना चाहिए, कि ये ना कहें आप ही escape the accident by the skin of your teeth, ये नहीं यूज करेंगे, by the skin of your teeth नहीं लगेगा यहाँ पे। आपको यहाँ पे उसी प्रोनाउन का इस्तेमाल करना है जो कि आपको, तो यहाँ पोजीशन की बात हो रही है हिज टीथ, तो आपको उसी का इस्तेमाल करना है जो यहाँ पे सब्जेक्ट है उसके corresponding. I hope this helps you. Take care.